और भाई लोगों क्या हाल चाल, स्वागत तुम्हारा VnfTV की एक और एपिसोड में, जिसमें हम बात करेंगे फ्राइडे के मूवी रिव्यू के बारे में, जो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग सी लगती है, ठीक है। देखो करियर में Kartik Aaryan ने movies अच्छी की हैं, वो हमेशा कॉमेडी रोल करते हैं या तो थोड़ा बहुत अभी तक उन्होंने एक्शन भी नहीं किया, ज़्यादातर वो कॉमेडी रोल करते हैं। उनकी तुम्हें एक मूवी याद होगी धमाका, जो नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हुई थी, उन्होंने उसमें थोड़ा जो है वो सीरियस रोल करने की कोशिश की थी और उसमें उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। अब Kartik Aaryan एक और मूवी सस्पेंस मूवी लेके आए हैं, थ्रिल मूवी लेके आए हैं, जो फ्राइडे है, ठीक है। अब लोग बोलते हैं कि भाई तुम्हारी मूवी अच्छी नहीं इसलिए तुम ओटीटी पे भेज देते हो, ठीक है, और इसलिए तुम उस मूवी को थिएटर में लगाते हैं, ये भी थिएटर में मूवी चलेगी थी। और मेरे हिसाब से ये मूवी थिएटर के लिए बनी थी, ठीक है। जिस हिसाब का सस्पेंस थ्रिलर इसमें है, जैसे दृश्यम है वैसे ही इसमें है, ठीक है। और इसकी स्टोरी काफ़ी ज़्यादा वेल पॉलिश्ड लिखी गई है, डायलॉग्स काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, तो एक दो गाने वो अच्छे लगते हैं, ठीक है। जितना सस्पेंस है और उसका क्लाइमैक्स, ओ my God, तो हर चीज़ इस मूवी की अच्छी है। लेकिन इस मेकर से गलती होगी, इस मूवी को थिएटर में रिलीज़ करना चाहिए था और Kartik Aaryan को जो अप्रिसिएशन इस मूवी से मिलती और आराम से ये मूवी 200 करोड़ कमाती और Kartik Aaryan में भी उसके बाद बहुत बड़ा स्टार हो जाता। लिटरली बता, भूल भुलैया के बाद स्टार हुआ है Kartik Aaryan, लेकिन उसके बाद बॉलीवुड को बचाने वाली मूवी ये भी हो जाती है, क्योंकि दृश्यम अच्छा परफॉर्म कर रही है, भेड़िया थोड़ा लेस परफॉर्म कर रही है, क्योंकि भेड़िया को जो दृश्यम का क्रेज़ खा गया, ठीक है। उसके बाद अगर ये मूवी रिलीज़ हो जाती है, लिटरली बंदों की ना थिएटर में माइंड ब्लो हो जाती है, क्योंकि ये मूवी थिएटर के लिए थी, एक्सपीरियंस करने के लिए। तो मैं जो हॉरर देखने को मिलेगा, थोड़ा बहुत हॉरर डालने की कोशिश की, सस्पेंस, मिस्ट्री, थ्रिल, ठीक है। और Kartik Aaryan ने अपने करियर का ऑलमोस्ट बेस्ट दे दिया है, ठीक है। मैं बोलूँगा करियर का उन्होंने ऑलमोस्ट बेस्ट दे दिया। और हमेशा जब Kartik Aaryan की movies की बात होगी आगे जाके फ्यूचर में, तो ये Kartik Aaryan की करियर की बेस्ट मूवी मानी जाएगी, ठीक है। क्योंकि उन्होंने पहले भी movies की हैं, जैसे सोनू की टिट्टी की स्वीटी, प्यार के पंचनामे के दोनों प्रीक्वल सीक्वल्स, फिर अपना, अ, कितनी है यार, मेरे को याद नहीं याद, भूल भुलैया 2 की, ठीक है, जितनी भी उन्होंने movies की, पत-, पति पत्नी और वो, ठीक है। लेकिन जो इसमें उन्होंने परफॉर्मेंस दी है काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगती है। अलाया एफ ने जो परफॉर्मेंस दी है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगती है। थोड़ी स्टोरी बताने को मैं कोशिश करूँ तो एक डेंटिस्ट है, शाई है, इंट्रोवर्ट है, जो किसी से बात नहीं करता, ठीक है, वो खुश रहता है, हंसता रहता है, लेकिन जब वो हंसेगा तुम्हारे मुँह पे हँसी नहीं आएगी, ठीक है, लिटरली बताता हूँ तुम्हें दुख होगा। फिर अलाया एफ का उसको करेक्टर मिलता है, ठीक है, उस, उसके बाद जो उसकी शादी होती है, लेकिन उसके बाद अलाया एफ के वो टॉर्चर करना शुरू कर देता है, मारने की कोशिश करने को कर देता है, वो लोगों को कैसे मारता है, कैसे नहीं मारता है, क्यों मारता है, ठीक है, इसके बारे में तो फाइंड आउट करके, क्योंकि मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा, बाकी मूवी स्पॉइल हो जाएगी वरना, ठीक है। और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो और Kartik Aaryan की परफॉर्मेंस के लिए इस मूवी को तुम देखो कि भाई तुम Kartik Aaryan के और बड़े फैन हो जाएंगे। और I wish की मूवी थिएटर में रिलीज़ होती तो और ज़्यादा मज़ा आ सकता था, पर जैसा भी था, अब डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे मूवी है, तुम जाके देख सकते हो, तुम्हें मज़ा आएगा ऑब्वियसली। और ऐसी वीडियोस तुम्हें देखनी है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। See you then for now, love you guys, और देखते रहिए VnfTV। See you.